हाई दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अगर पोको फोन में काल पर स्क्रीन लाइट बंद हो जाती है तो कैसे ठीक करेंगे तो इसके लिए फोन के सेटिंग्स में जाना है अब थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर एप्स का आप्सन मिलेगा इस आप पर क्लिक करना है फिर उपर एप मैनेजमेंट या एप का आप्सन मिलेगा इस आप्सन पर क्लिक करना है अब आपको यहाँ पर क्या करना है देखिए फोन वाले एप को खोजना है तो नीचे आते हैं और फोन वाले एप को खोजते हैं देखिए यहाँ पर है इस पर क्लिक क करने के बाद यहां पर force stop का option मिलेगा इस option पर क्लिक करना है और यहां से force stop कर देना है इतना करने के बाद अब यहां पर storage usage या storage का option मिलेगा इस option पर क्लिक करना है फिर यहां पर clear data का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है और okay कर देना है ऐसा करने से कुछ भी delete नहीं होगा कोई number delete न अब अपने playstore को open करنا है और यहाँ पर search करना है phone जैसे ही phone search करेंगे तो यहाँ पर जिस app से आप call करते हैं आ जाएगा इस पर click करना है और यहाँ पर check करना है कि app update है कि नहीं है अगर अपडेट नहीं रहेगा तो यहाँ से update कर लेना देखे मैंने कर रखा है तो इतना चेक करने के बाद अब अपने फोन को एक बार री स्टार्ट करना है कैसे री स्टार्ट करेंगे तो देखे जो फोन का लाक इसकीन वाली बटन है जिससे मुवाईल लाक करते हैं इस बटन को कुछ सेकेंड तक दवा कर रखना है तो यहाँ पर आप्सन आएगा री स्टार्ट का रीबूट नाम से भी हो सकता है तो इस आप्सन पर किलिक करना है और जैसे ही फिर से किलिक कर देंगे तो फोन अपने आप ही स्विच और फोकर स्विच ओन हो जाएगा इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा और जो प्रॉलम रहेगी वो भी सही हो जाएगी फिर आप बात कर सकते हैं तो उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू